बहन जी नमस्कार।
नमस्कार सर जी।
क्या नाम है आपका?
दमयंती है मेरा नाम।
बहन जी कहाँ से आए हैं आप?
मैं डेराबस्सी डिस्ट्रिक्ट मोहाली पंजाब से आई हूँ।
Sant Rampal ji maharaj से कब जुड़े?
मैं 24 अगस्त 2014 को परमात्मा की शरण में गई रामपाल जी महाराज की।
उससे पहले आप क्या साधना करते थे?
उससे पहले सर जी हम पितर पूजा करते थे और देवी देवताओं की पूजा करते थे। मेरे भगत जी हैं अब तो जो वो शिव जी की बहुत पूजा करते थे।
क्या लाभ मिला आपको उन साधनाओं को करने से?
उन साधनाओं के करने से हमें लाभ तो पता ही नहीं था लाभ क्या होते हैं, मगर हम बीमार भी बहुत रहते थे उनको करते करते, और हमारे पास पैसा भी, पैसे की भी तंगी थी।
Sant Rampal ji maharaj जी की शरण में कैसे आई?
भगत जी एक प्राइवेट जॉब करते हैं फैक्ट्री में, तो उनकी फैक्ट्री में एक भगत जी आते हैं। वो उन भगत सिंह ने बताया मेरे हस्बैंड को कि आप satlok ashram बरवाड़ा चलो और वहाँ पे परमात्मा का अवतार आए हुए हैं संत रामपाल जी महाराज, वहाँ पे जाने से आपके दुख भी दूर हो जाएंगे और जो आपके मिसिज को दुख है और वहाँ पे जाने से आपको लाभ मिलेगा।
बहन जी देखिए, हमने कई लोगों से सुना है कि Sant Rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले कोई फ़ीस वगैरह का प्रावधान है। क्या ये बात सही है कि आप लोगों से कोई फ़ीस वगैरह ली गई वहाँ से?
नहीं सर जी, वहाँ पे कोई फीस नहीं ली जाती, वहाँ पे बिल्कुल निःशुल्क सारी सेवाएं हैं।
बहन जी, Sant Rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या लाभ मिले?
वहाँ पे जाने के बाद संत जी रामपाल जी महाराज की शरण में जाने के बाद मेरे को बहुत बड़ा लाभ मिला, क्योंकि मुझे बहुत बड़ी बीमारी थी पहले। मुझे ऐसी बीमारी थी, मैं बहुत डॉक्टरों के पास घूम लिए थे हम। अम्बाला में एक डॉक्टर है, डॉक्टर रवि गर्ग, वो बहुत महंगे इलाज करते हैं और उनके पास मैंने दो ढाई साल इलाज करवाया तो मुझे कोई लाभ नहीं हुआ। परमात्मा की शरण के, रामपाल जी शरण की शरण में जाने के बाद हमें वहाँ से आराम मिला उस मेरी बीमारी में।
क्या बीमारी थी आपको?
मुझे बहुत बड़ी बड़ी हिचकियाँ आती थी और वो पड़ोस के घरों में सुनती थी, तब वो प्रॉब्लम होती थी मुझे, तो उसमें ऐसे होता था मेरा मुंह सूज जाता था, कई कई दिन मेरे से बेड बिस्तर से उठा नहीं जाता था।
क्या आपको जो समस्याएं थी, जो आपको बीमारी थी, क्या आपने किसी डॉक्टर को दिखाई थी पहले?
हाँ जी, वो डॉक्टर रवि गर्ग से मेरा इलाज चला था दो ढाई साल।
तो उनसे ठीक नहीं हुई?
नहीं, उनसे कोई आराम नहीं मिला मुझे।
Sant Rampal ji maharaj की शरण में आने के बाद कैसे ठीक हो गई?
हम, मैं परमात्मा की रामपाल जी महाराज की शरण में गई तो मेरे को वहाँ पे जैसे आश्रम में जाते ही हमें नामदान का वो मिला के नामदान ले लो, हमने फार्म भरा, नामदान लिया। नामदान लेने के बाद हमने भंडारा किया, भंडारा किया, मेरे को एकदम वहाँ पे खीर का भंडारा था उस दिन, मेरे को ऐसे हुआ जैसे अंदर से ना बहुत प्रॉब्लम थी मुझे कि ऐसे कोई निकाल रहा है उस चीज़ को पकड़ के, तो ऐसे करते हुए बहुत ज़्यादा वहीं पे मेरी तबीयत ख़राब हो गई।
और हम घर आए तो पंद्रह दिन तक मैं बिस्तर से नहीं उठी। तो परमात्मा ने आठ सितंबर की रात को मेरे साथ परमात्मा ने काल आया मुझे लेने। तो परमात्मा ने हम भगत जी उनकी उसमें पहले गए हुए थे परमात्मा की शरण में, तो काल आया मुझे लेने। मैं एकदम काल ने मुझे ऐसे अटैक किया, मेरे यहाँ से गर्दन दबोच दी। गर्दन दबोची तो परमात्मा ने भगत जी को आ, करा के खड़ा हो गया। वो खड़े हो गए, उन्होंने देखा कि ये तो एकदम बेहोश पड़ी है, मेरी आंखों में से पानी निकल रहा था। और भगत जी ने मुझे, मेरे मुंह से एक आवाज़ निकली कि सतलोक का पानी। तो भगत जी ने मुझे सतलोक का पानी पिलाया। उसके बाद मेरे बच्चे भी दोनों उठ के बैठ के रोने लगे कि मम्मी को पता नहीं क्या हो गया। उसके बाद उन्होंने जल पिलाया मुझे, द, दो बार जल पिलाया, वो निकल गया साइड से। तो तीसरी बार जल पिलाया, जल नीचे चला गया मेरे। भगत जी ने और दोनों बच्चों ने वो पूरी माला करी परमात्मा जो हमें मंत्र देते हैं।
आप Sant Rampal ji maharaj को परमात्मा बोलते हैं।
हाँ जी, क्योंकि उन्होंने मुझे काल के बंधन से छुड़वाया। तो काल ने आके मुझे दबोच लिया, तो जो जल पिलाया परमात्मा Sant Rampal ji maharaj से जो देते हैं, उस जल के पिलाने से मेरे को होश आ गया, काल ने मुझे छोड़ दिया। तो उसके बाद मैं फिर परमात्मा ने अपने तरीके से मुझे उठाया, मैं आ, मेरी आत्मा निकाली, मुझे लेके गए ऊपर, ब्रह्मा जी का लोक, विष्णु जी का लोक, शिव जी का लोक दिखाया। फिर ऊपर मैं त्रिकुटी पे पहुंच गई। परमात्मा Sant Rampal ji maharaj ऐसे त्रिकुटी पे बैठे हैं।
कैसा नज़ारा था ये जो आपने जो विचित्र नज़ारे देखे, कैसा लग रहा था आपको?
वहाँ पे जाके उन इनके लोक में जाके वहाँ बहुत गंदा हाल है, बहुत ज़्यादा इनकी सिचुएशन अपनी भी बहुत ख़राब है। तो हमें यही नहीं पता था मतलब कि परमात्मा है कौन। परमा तब वहाँ दिखाया इन्होंने परमात्मा ने हमें Sant Rampal ji maharaj ने कि मैं त्रिकुटी पे ऐसे बैठा हूँ। तब मुझे हमें पता लगा कि इनके क्या हल हैं ब्रह्मा विष्णु महेश के, और परमात्मा कौन है, Sant Rampal ji maharaj क्या पावर है। उन्होंने त्रिकुटी पे दिखाया मुझे, त्रिकुटी पे बैठे परमात्मा Sant Rampal ji maharaj के रूप में। तो वहाँ पे मुझे परमात्मा Sant Rampal ji maharaj ने, मैं गई ऐसे मेरी बाजू पकड़ी, बाजू पकड़ते ही ये बाजू ऐसे बिल्कुल ऐसे आर पार हो गया परमात्मा गुरु जी का हाथ Sant Rampal ji maharaj का, और मेरा भी हाथ ऐसा है वहाँ पे कि आर पार हो जाता है, वहाँ पे हमारा ये शरीर नहीं है। तो गुरु जी ने कहा कि सुरता तू आ गई। तो ऐसे कहते ही गुरु जी ने मुझे अपनी गोदी में बिठा लिया, और मैं गुरु जी की गोदी में बैठते ही मैं बेड पे एकदम उठ के ही बैठ गई, जैसे परमात्मा ने अपने गोदी में वहीं बिठा लिया मुझे। ऐसे ये इतना बड़ा परमात्मा ने काल के लोक से छुटा के, काल के बंधन से छुटा के, और परमात्मा ने अपना असली रूप दिखाया मुझे।
आप Sant Rampal ji maharaj को बार-बार परमात्मा कहकर संबोधित करते हैं। यदि आप Sant Rampal ji maharaj जी को भगवान मानते हैं, उनके अंदर पावर है, आप मानते हैं कि वो जन्म मरण से छुड़वा देते हैं, आपके भयंकर से भयंकर रोग को ठीक कर देते हैं, उसके बावजूद उन पर आरोप लगे हैं, वो जेल में हैं, आप क्या कहना चाहेंगे?
देखो जी, जेल में, जेल में तो हम हैं, ये काल की जो ये जेल है, ये 21 ब्रह्मांड है, ये काल के हैं और 21 ब्रह्मांड काल की जेल है। इस जेल के अंदर हम हैं, जो तत्वदर्शी संत जो आते हैं वो हमें इस जेल से छुड़वाने के लिए आते हैं और वो तत्वदर्शी संत परमात्मा रामपाल जी महाराज हैं।
Sant Rampal ji maharaj जी की शरण में जो भी जाते हैं, ज़्यादातर लोगों का कहना है कि उनकी शरण में जाने के बाद नशा छूट जाता है। आपके पति जब Sant Rampal Ji maharaj जी की शरण में गए तो क्या उन्होंने भी नशा करना छोड़ दिया?
नहीं जी, देखो गुरु जी की शरण में, संत रामपाल जी की शरण में जब हम गए, मेरे पति नशा नहीं करते थे। गुरु जी की पहले ये हमारे ऊपर रजा है, हमारे घर में कोई ऐब नहीं था।
देखिए, Sant Rampal Ji maharaj जी के बारे में ये भी कहा जाता है कि वो देवी देवताओं की पूजा करने से मना करते हैं, क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में?
सतगुरुदेव रामपाल जी महाराज देवी देवताओं की पूजा करने से मना नहीं करते, बल्कि वो हमें अपने शास्त्रों के अनुसार असली पूजा की विधि बताते हैं, असली हमें ज्ञान देते हैं कि ये पूजा ऐसे नहीं करनी, ऐसे करनी है, वो छुड़वाते नहीं हैं।
देखिए, आप एक महिलाएं हैं, निश्चित तौर पे आपने Sant Rampal Ji maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले व्रत किए होंगे, आपने भी पितर पूजाएं की होंगी। अब आप शायद पितर पूजा व्रत नहीं करते, क्यों, आखिर क्या कारण है?
देखो सर जी, हमने पितर पूजा बहुत की और 23-24 साल तक हम शाकुंभरी माता है एक त्रिलोकपुर में, हमारी कुलदेवी है, तो वहाँ भी हम बहुत जाते रहे। उसके बावजूद भी भगत, मेरे पति को भी इतनी बड़ी बीमारी थी, उनको भी ऐसे लगता था जैसे कोई मेरे प्राण निकाल देगा अभी, और मेरे को भी ये इतनी बड़ी बीमारी थी जिसका हमें इलाज नहीं मिला, हम बहुत भटके। तो हमें संत रामपाल जी महाराज की शरण में आने के बाद ये इलाज मिला, तो हम व्रत और पितर पूजा क्यों करें।
क्या आप हिसार में जहाँ Sant Rampal Ji maharaj जेल में अभी बंद है, क्या आप वहाँ जाते हैं?
हाँ जी जाते हैं, भगत जी भी जाते हैं, हम भी जाते हैं।
आप क्यों जाते हैं हिसार में?
क्योंकि हमें पता है कि पूर्ण परमात्मा हमारे संत रामपाल जी महाराज हैं, हमारा विश्वास है।
क्या बरवाला की इतनी बड़ी घटना के बाद Sant Rampal Ji maharaj पर इतने सारे आरोप लगने के बाद भी आपकी Sant Rampal Ji maharaj जी में आस्था है?
हाँ जी, बहुत ज़्यादा आस्था है हमारी संत रामपाल जी महाराज में और आगे भी रहेगी, क्योंकि वो हमारे शास्त्रों के अनुसार भक्ति देते हैं।
Sant Rampal Ji maharaj पर जो आरोप लगे हैं उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
वो हम यही कहना चाहेंगे कि अगर हम आरोपी हैं तो हम बार-बार ये प्रार्थना करते हैं प्रशासन से कि सीबीआई जांच हो, प्रशासन सीबीआई जांच करे और ये निर्णय मिले कि दोषी कौन है।
यदि Sant Rampal Ji maharaj पर जो आरोप लगे हैं वो निराधार हैं और आप एक साल से ज़्यादा समय से दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना देके बैठे हैं, तो आप लोगों की सरकार से क्या मांग है?
सरकार से हमारी यही प्रार्थना है कि हमारी परमा सतगुरुदेव रामपाल जी महाराज निर्दोष हैं और हमारे सारे भगत भी निर्दोष हैं। हम यही रिक्वेस्ट करना चाहते हैं बार बार कि हमारे परमात्मा के लिए, हमारे सतगुरु रामपाल जी महाराज जो हमारे गुरु जी के लिए सीबीआई जांच हो और निर्णय मिले हमें।
Sant Rampal Ji maharaj से अभी भी लाखों लोग जुड़ रहे हैं, जबकि वो Sant Rampal Ji maharaj जेल में हैं। कैसे, क्या प्रोसेस है यदि कोई श्रद्धालु उनसे नाम दीक्षा लेना चाहे तो, उनसे जुड़ना चाहे तो?
उनसे जुड़ने, परमात्मा संत रामपाल जी महाराज से जुड़ने के एक तो परमा गुरु जी ने जगह जगह कोऑर्डिनेटर खोले हुए हैं और उन वहाँ पे नामदान ले सकते हैं। और सत्संग आता है साधना चैनल पे सात चालीस से आठ चालीस पे, उसके नीचे फ़ोन नंबर आते हैं दिए हुए, वहाँ पे sms कर सकते हैं। ज्ञान गंगा पुस्तक का भी लेने का वहाँ पे इंतज़ाम है, उसको ले सकते हैं और उन नंबरों पे आप कांटेक्ट करके नाम ले सकते हैं।
देखिए, आप पंजाब से बिलोंग करते हैं और आपने हरियाणा के Sant Rampal ji maharaj से नाम दीक्षा ली। अब जबकि Sant Rampal ji maharaj तो जेल में है, क्या आपको लगता है कि जो संत जिनके लाखों की तादाद में फॉलोअर्स हैं उनसे नाम दीक्षा ले लेनी चाहिए, क्योंकि Sant Rampal ji maharaj जी तो जेल में हैं?
नहीं, हम सोचेंगे भी नहीं कभी भी, और हमने सोचा भी नहीं पहले भी।
ऐसी आपको क्या बातें बताई, क्या उनके आदर्श हैं जो अन्य संतों में आपको नज़र नहीं आते? ऐसी क्या चीज़ें हैं जो Sant Rampal ji maharaj को अन्य संतों से अलग करती है?
Sant Rampal ji maharaj एक समाज सुधार में इतना बड़ा योगदान करते हैं। जो भगत, जो भाई इतने बीड़ी गुटखे पान शराब तम्बाकू खाते हैं, वो Sant Rampal ji maharaj की शरण में जाने से छूट जाते हैं और कैंसर तक की बीमारियां Sant Rampal ji maharaj की शरण में जाने से ठीक हो जाती हैं। और परमात्मा Sant Rampal ji maharaj शास्त्रों के अनुसार हमें भक्ति बताते हैं, गीता वेद पुराण इनके अनुसार भक्ति बताते हैं। तो वो भक्त, वो हम देखते हैं, पर गुरुजी हमें ऐसे टीवी पे ऐसे अक्सर दिखा दिखा के बताते हैं। और पढ़ा लिखा समाज है हम, पहले हमें शास्त्रों के बारे में पता नहीं था। संत गुरु सतगुरु रामपाल जी महाराज की शरण में आने के बाद हमें सारे शास्त्र पढ़ने आ गए, उनके परमात्मा ने मीनिंग बताए हमें, हमें वो पता लगा कि शास्त्र क्या है और हम आज तक क्या कर रहे थे। तो पर, Sant Rampal ji maharaj ने हमें असली विधि बताई परमा, परमात्मा को पाने की।
भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
भगत समाज से मेरी प्रार्थना यही है कि Sant Rampal ji maharaj की शरण में आओ और अपने दुख दूर करवाओ, अपना जन्म मरण का सबसे बड़ा जो रोग है उससे मुक्ति पाओ।
जी धन्यवाद।
सत साहिब।